नमस्कार दोस्तों आप है अपने ही गुड लिविंग चैनल पे और भही जो आज का वीडियो है वो बहुत बड़ी आए उन लोगों के लिए जिनके घर में धूप तो आती है लेकिन उनके जंगय कम है तो उनके लिए बेस्ट ब्लांट है वो तो चलिए चलते हैं गार्डन म और यह थोड़ा सा मैं आपको इंट्रो दे दू कि मैंने किस तरह से अपने पोद्धो को रखा हुआ है जिससे कि वो घर्मी से बच रहे हैं तो इस तरिके से स्मॉल प्लांट्स के साथ तो इस तरीके से रखने से उनको मैनेज करना असान हो जाता है तो यह है भई आज का वीडियो का जो में सब्जेक्ट है छोटे गंबलों के लिए बैतरीन पोद्दे जो की हमेशा आपके गार्डन में फूल देते रहेंगे और दोस्तों सबसे बड़ी बा आपके गार्डन में फूल देने के साथ साथ यह चोटे गंबलों में तो चलेंगे चलेंगे दूसरा इनका एक और फायदा है कि आप इनको किसी भी साइस के गंबले में लगा दो चोटे चोटे डबों में तो बहुत जल्दी से यह पोड को कवर कर लेते हैं और बहुत जल प्लांट्स बना देंगे तो बहुत अराम से पोद्धे उग जाते हैं और दूसरा अगर आप इनको कटिंग के जली भी लगाने चाहो तो आप इनको बड़े अराम से कटिंग से भी लगा सकते हो ये दिखो मिरे पास तो खैरिस के अंगिनत प्लांट आगे पिछे सब जंगे ये दिखेंगे और मैंने दोस्तों कोई इनको अलग से नहीं लगा रखा अपने आप से इन पे जो सीड़ पोड बनते हैं न वो फटफट के अपने आप से उगरे हैं और चारो तरवबही इन पोड़ों की तो बहार आई हुग है लेकिन आज बात करेंगे इन छोटे वाले साइस के जो हमारे मैक्सिकन पेटूनियान है इसको हाइबरिड बोलते हैं तो इसमें दोस्तों पतनी कितने कलर आते हैं मेरे पास फिलाल तीन है एक परपल मैंने आपको अभी दिखाया था और पिंक वाला आप दिखा दिया वाइट वाले पे अभी फूल आए नहीं है वा प्रम्यों में तो ना जितने आपके पास प्लांट कम हो प्लांट ज्यादा हो ना उतने ही कम है और अच्छे भी इतने लगते हैं सुए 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 इतने सुंदर फूल आते हैं इनमें तितलियां भी खूब गूमती रहती हैं इनके आस-पास तो यह देखो सारे में यही ह वह देखो एक तो मिलचिन का काम करते हैं और दूसरा अगर आप किचिन गार्डिनिंग भी करते हो ना तो उसके लिए भी एपॉलिनेशन का काम करते हैं क्योंकि पॉलिनेटर्स जो है वो इन फुलों वाले पॉद्धों की तरफ अट्रैक्ट होंगे तो वो सब्जियों वाल उगाने का, तो ये देखो, ये भी कितने अच्छे लग रहे हैं, ये देखो, सारे में उगे हुए हैं, आप भी उगे हुए हैं, ये देखो, बीज गिर गिर के न, अपने आप से उगे हुए हैं, और ये देखो, कितनो अच्छी तरीके से, आपको गमला तो दिखी नहीं रह यह देखो, यह देखो, है ना, इनकी एक कटिंग उगाई थी, मैंने इसमें, और देखो, सारे डब्बों के इनोने भरी लिया है, पता भी नहीं लग रहा कि वेस्ट वाले डब्बों में लगे हुए हैं, और जब फूल अभी तो शुरुआत हुए हैं, इनके फूलों के आन और साथ में वो भी चल रहे हैं, और देखो, स्टैंड पे जो लगे हुए हैं, यह देखो, कितने सुंदर लग रहे हैं, और मैंने इसको नहीं उगाए, अपने आप से उगे हैं यह, तो यह देख लो गई, और नहीं तो दूसरा तरीका मैंने बताई दिया, अगर आपको कोई कहीं दिखते हैं, उसकी कटिंग काटला हो, और फिर अपना उगादो, और यहां जो सारे लगे हुए हैं, इसमें ड्वार्फ वराइटी भी है, और सिंपल वाली वराइटी भी है, जो उपर जाती है न, और ड्वार्फ वराइटी जो नीचे-नीचे रहती है, देखो, और अब त्यार हो गए हैं ये क्योंकि नए नए प्लांट से हैं सारे नए नए त्यार हुए हुए हैं तो बस अब इन पर फूल आने देखो शुरूई हुए हैं अभी कुछी दिन से फूल आ रहे हैं इन में तो फिर मुझे लगा कि इस पोद्धे के बारे में डिसकस करना ज अगर आपके आसपास भी नहीं है तो नर्सरी से आप लेओ फिर तो प्रेटिंग काट काट के अपने आपसे उगाते रहे ना और थोड़ा सा देखो इस तरह का महोल है ना जैसे मैंने रखे हुए हैं और भी गमले इनके आसपास तो अपने आपसे इनके जड़ जड़ के अपने आपसे और पोद्धे हो जाएंगे आपको उगानी भी नहीं पड़ेंगे और नहीं तो फिर भई कटिंग काट काट के लगा लेना और बहुत सुंदर प्लांट है दोस्तों और इसके बारे में कोई मैंटेनस नहीं है बस आपने धूप अले एरिये में इनको रखना तो लंबे टाइम तक आते रहते हैं और जब आप इनकी कटाई छटाई करते हो भी आपको लगे की ओवर गरो हो रहे हैं पूरा डब्बा भर गया इदर उदर फैल रहे हैं तो कटिंग को भी आप नहीं नहीं पोर्ट्स में लगा सकते हो नहीं जो आपके वेस्ट मेटियल पतल लगा सकते हो और अधिया कि सारे हैं यह दिक यह वेस्ट में लगे हैं सारे हैं ऐसे मने कुछ-कुछ लगा रखा है जंगल सा बन रहा है एक तरह का वेस्ट टब है यह वेस्ट डस्ट भी नहीं यह चुट-छुटे से काले डब्बे आँ यह देखो पूरे भरे हुए अब इन पर फूल आने की देर है बस अभी शुरुआत है फिर यह भर जाएंगे तो जरूर लगाना आप भी और पर केर में इंटेनेंस कुछ नहीं है जो आपकी अपनी गार्डन सोयल है उसमें कैसी मिट्टी में चल जाते हैं इनका ऐसा कुछ नहीं है के रेत वाली मिट्टी हो या वैसी हो यह तो इतने हाड़ी प्लांट है जहां मरजी इनको लगा दो वहीं उग जाएंगे और देखो बिल्ली के बच्चे रेस्ट कर रहे है यह दो गमले की मिट्टी न वह होती है न गिल्ली गिल्ली और उपर से मैंने असपेरेगस की जब कटाई की थी न घास बिछा रखे इनकी न मल्चिंग के लिए बड़े गमलों में तो बस यह इनका बैड सा बन रहा है एक अंडग सी भी रहती है थोड़ी तो उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपके पास नहीं है तो भी आप जुरूर लगा होगे लगा के देखना है सुब्दर क्लांट है देखा आपने कितने अच्छे लग रहे थे हैं न कितनी कितनी हरियाली वाले तो कमेंट करके जुरूर बताना कि आपको कितने अच्छे लगते हैं प्लांट मैक्सिकन पेटूनिया के तो बस चलते हैं और भी छोटे-चोटे फूद लिखाती चलती हूँ आपको बेवी सं रोज के देखो कितने अच्छे लग रहे हैं प्यारे प्यारे से तो अगर वी Thank you very much, take care of your dear plants